नमस्कार। विदाउट टाइम वेस्टिंग आ गए हम लोग अपने नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर और बात करेंगे एक और आईपीओ के बारे में। तो दो नवंबर से चार नवंबर के बीच में एक और आईपीओ ओपन होने जा रहा है, जिसका नाम है Fusion Micro Finence. तो इस वीडियो के अंदर हम पूरा रिव्यू करेंगे इस आईपीओ का और जानेंगे कि इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। इस वीडियो में ये भी बात करेंगे कि इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है। फिर जानेंगे कंपनी के बारे में कि कंपनी काम क्या करती है और किस सेक्टर से बिलोंग करती है तथा इसका फ्यूचर वगैरह कैसा रह सकता है। फिर जानेंगे फाइनेंशियल और फंडामेंटल के बारे में, मतलब ये कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है या लॉस मेकिंग। फिर इसके पीयर कंपटीटर से प्राइस बैंड सस्ता है या महंगा, ये भी कंपेयर करेंगे। फिर आईपीओ डिटेल के बारे में और अंत में बात करेंगे कि इसमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या करे तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से करे या फिर लिस्टिंग गेन के हिसाब से। तो अब बात करते हैं कंपनी डिटेल के बारे में कि कंपनी काम क्या करती है। तो अब बात करते हैं कंपनी डिटेल के बारे में कि कंपनी काम क्या करती है। तो देखिए, इसको हम लोग सरल भाषा में समझ लेंगे कि ये कंपनी लोन प्रोवाइड कराती है किसको। तो देखिए दोस्तों, जो माइक्रो बिजनेस मीन्स छोटे बिजनेस वाले जो महिलाएं होती है, जिनका छोटा छोटा बिजनेस वगैरह चलता है, उनको ये लोन प्रोवाइड कराती है। साथ में उनको फाइनेंशियल और सोशल साक्षात्कार भी करती है और इनका लोन अमाउंट भी बहुत छोटा होता है। ऐसे इसका काम तो बढ़िया नज़र आ रहा है। ऐसे कंपनी को N B F C M F I कहते हैं, मतलब non banking financial company means micro financial संस्था। इसका लोन अमाउंट काफ़ी छोटे होते हैं इसके पास एक्टिव लोन लेने वाले क्लाइंट उनतीस लाख के करीब हैं। बीस स्टेटों के अंदर में इसका बिजनेस फैला हुआ है। अभी इसका ए यू एम सात हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ के आसपास है। तो बिजनेस तो आपके समझ में आ ही गया होगा कि कंपनी क्या करती है। अब एक बार कंपनी का फाइनेंशियल देख लेते हैं। तो अब इसका फाइनेंशियल देख लेते हैं। 2020 से लेकर 2022 तक इसका एसेट लगातार बढ़े हुए हैं। फिर देखिए 2020 से लेकर 2022 तक रेवेन्यू में भी लगातार बढ़ोतरी हुई है। तो फिर प्रॉब्लम कहाँ है? तो प्रॉब्लम है इसके प्रॉफिट में। 2020 से लेकर 2022 तक प्रॉफिट लगातार घटे हुए हैं। 2020 में प्रॉफिट था लगभग राउंड फिगर में 70 करोड़ मानकर चलिए, लेकिन 2021 में यह घटकर हो गया लगभग 44 करोड़। और फिर 2022 से घटकर हो गया इक्कीस दशमलव छिहत्तर करोड़। फिर अभी देखिए तीन महीने का प्रॉफिट पचहत्तर पॉइंट एक करोड़ हो गया। तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि पिछले साल का प्रॉफिट इक्कीस करोड़ रुपया है और यह तीन महीने का प्रॉफिट पचहत्तर करोड़ कैसे पहुंच गया। बाकी देखिए इसके नेटवर्थ में लगातार डीप आया हुआ है। कंपनी पर कर्ज भी काफ़ी है, लेकिन कोई बात नहीं, एनबीएफसी कंपनियों में कर्ज होते हैं। अब आगे आईपीओ डिटेल देख लेते हैं एक बार। यह आईपीओ 2 नवंबर को ओपन होगा और 4 नवंबर को क्लोज। फेस वैल्यू दस रुपया पर शेयर की है। प्राइस बैंड 350 से लेकर तीन सौ अड़सठ रुपया, अपने को तीन सौ अड़सठ रुपया कट ऑफ प्राइस पर ही लगाना है।
लॉट साइज चालीस शेयर की है। इशू साइज ग्यारह सौ तीन पॉइंट निन्यानवे करोड़ का है। इसमें छः सौ रुपया का फ्रेश इशू है। बाद बाकी प्रमोटर और शेयर होल्डर अपना हिस्सेदारी डाइल्यूट करेंगे। यह B S E N S E दोनों पर लिस्ट होगी। Book book built issue IPO है यह। यह आईपीओ दो नवंबर को ओपन होगा, चार नवंबर को क्लोज होगा। बेसिक अलॉटमेंट दस नवंबर को होगा। रिफंड ग्यारह नवंबर को। डीमेट में शेयर क्रेडिट कर दिए जाएंगे चौदह नवंबर को और पंद्रह नवंबर को और एक नई कंपनी मार्केट में लिस्ट हो जाएगी। अब इसका GMP देख लेते हैं। तो आज का GMP तीस से पैंतीस रुपया पर शेयर चल रहा है। चालीस शेयर का लॉट है। पैंतीस इंटू चालीस करते हैं तो एक लॉट पर चौदह सौ रुपया लिस्टिंग गेन की अभी फ़िलहाल के टाइम में उम्मीद है। लगभग दस परसेंट के प्रीमियम पर ये अभी के टाइम में लिस्टिंग गेन मिलने की उम्मीद है। तो देखिए क्या यह इसमें अप्लाई करना चाहिए। तो देखिए जिस भी आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम बीस परसेंट या उससे ऊपर हो तो उसमें अप्लाई करना चाहिए। और इससे अच्छे भी कई सारे कंपनियां लाइन में लगी हुई है, जैसे BIKAJI FOODS है, DCX SYSTEMS है, इनका ग्रे मार्केट प्रीमियम बहुत अच्छा चल रहा है। तो आगे देखकर इसका प्रीमियम उस हिसाब से अप्लाई कर सकते हैं। और हाँ, अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस चैनल पर म्यूचुअल फंड, शेयर मार्केट और आईपीओ से रिलेटेड सभी जानकारी दिए जाते हैं। जय हिंद।